जो काम आडवाणी ने शुरू किया बिल्कुल धड़ल्ले से उस टाइम पे अपनी रथ यात्रा के थ्रू और Babri Masjid के थ्रू, वही काम एक तरह से जो वर्तमान में हमारे जो प्रधानमंत्री हैं वो खुद बैठ के जब पूजा कर रहे हैं राम टेम्पल में तो वही कर रहे हैं। यानी आप एक प्रकार से अपने आप को एक धर्म गुरु के रूप में स्वीकृति दिलवाना चाह रहे हैं अपने आप को, और आप एक पॉलिटिकल एंटरप्राइज में आप धर्म को साथ लाके अपने आप से आस्था को जुड़वाना चाह रहे हैं। Liberhan, justice Liberhan commission report में तो शायद सबसे ज़्यादा वो गए हैं इसकी जड़ में। उन्होंने पूरी फंडिंग की बात की। उनका ये मानना था कि ये बिना किसी कंस्पिरेसी या ये सुनियोजित तरीके से ही हो सकता था जो हुआ है, उनका ये कंक्लूजन। दो साल पहले जो सीबीआई कोर्ट ने कह दिया ना कि इसके लिए तो कोई जिम्मेदार, हमारे पास कोई सबूत नहीं है, जबकि खुद वो नेता कह रहे हैं, उमा भारती जी खुद कहती हैं कि मैं क्यों, मैं तो बिल्कुल बेल नहीं मान सकती, वो खुद स्वीकार कर रहे हैं अपना role।
Hello and welcome, Caravan Baatcheet में आपका स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं वरिष्ठ पत्रकार और लेखिका सीमा Chishti से एक बहुत ही ज़रूरी मुद्दे पर, Babri Masjid पर। इस साल 6 दिसंबर को Babri Masjid विध्वंस के 30 साल पूरे होते हैं। हम सीमा से जानेंगे कि इस घटना ने भारत की राजनीति और सामाजिक चेतना पर क्या असर डाला है। आइए बात करते हैं सीमा से। Welcome Seema.
Thank you.
Seema, ये एक बहुत बड़ी घटना थी जो उन्नीस सौ बानवे में 6 दिसंबर के दिन हुई और इत्तेफाक ये था कि आप उसे कवर कर रही थी, इसलिए सबसे पहले तो ये बताइए कि उस सुबह क्या माहौल था।
आ, उस सब सवेरे का माहौल बहुत अच्छे से याद है मुझे। वो संडे का दिन था, तो ट्रैफिक जो शहर में वैसे मिलती है सवेरे नहीं थी। बहुत सवेरे आ, हमारे क्रू और हम लोग चार जन थे, हम लोग आई विटनेस के लिए कवर कर रहे थे हिंदुस्तान टाइम्स टेलीविज़न के लिए। हम लोग वहाँ पहुँचे और आ, बहुत मतलब गुलाबी जाड़ा जैसे कहा जाए, मतलब ठंड थी लेकिन धूप भी खिली हुई थी और बहुत एक प्रकार से एक्टिविटी थी ठीक Babri Masjid के बाहर। एक स्थान था जो तय किया गया था कि वहाँ पे सांकेतिक कार सेवा होगी, जिसकी अनुमति उच्चतम न्यायालय ने, Supreme Court ने दे रखी थी, तो हम उसी को कवर करने आए थे। तो वहाँ जब देखा तो वहाँ पर बहुत नियंत्रण से सफाई हो रही थी, काम वाम हो रहा था और लोग धीरे धीरे जमा हो रहे थे। लेकिन उसके ठीक बाहर, मतलब अगर आप इसको ग्राउंड ज़ीरो माने, Babri Masjid और उसके बाहर का मंच जहाँ पे ये था, उसके चारों ओर तो एक एक बहुत एक बड़ा हुजूम, बहुत भीड़, भांत भांत के लोग, और बिल्कुल उसके ठीक बगल में एक सभा, एक सभा एक एक मीटिंग ग्राउंड टाइप बनाया गया था जिसको राम कथा कुंज कहा जाता था, जहाँ पे सारे बड़े बड़े नेता जो पहले आके एक तरह से भ्रमण कर रहे थे उस एरिया का, जहाँ पे सांकेतिक कार सेवा होनी थी, और फिर वो चले गए उस एरिया पे जहाँ पे कई हज़ार लोग थे। धीरे धीरे जो माहौल और मूड था वो समझिए बिल्कुल ठीक बारह बजे के पहले कुछ बहुत ही आक्रामक और बदलने लगा। और जो केंद्रीय जो सेंट्रल सीआरपीएफ वगैरह के लोग थे, जो कंट्रोल करते थे, जो सुरक्षा के लिए जिम्मेदार थे Babri Masjid के, वो अचानक वहाँ से गायब हो गए। और पुलिस ने भी एक तरह से भीड़ को का नियंत्रण करने से ज़्यादा एक बड़ा ही अकोमोडेटिव रोल एक करना शुरू कर दिया। और धीरे धीरे फिर तो ऑफकोर्स पत्रकार बुरी तरह से पिटे, काफ़ी छीना झपटी हुई और ऐसा था कि 12 बजे के बाद वो नहीं चाह रहे थे कि इसका कोई सबूत रहे, कोई विटनेस इसका मौजूद हो। तो अच्छे अच्छे ठीक ठाक पत्रकार, कैमरा यूनिट्स, नोट पेपर वगैरह, कैमरा सब छीने छाने गए और पिट पिटा के journalist ओं को बिल्कुल अलग किया गया। कुछ लोग अपना कैमरा वैमरा बचा बचा के निकलने की कोशिश की और फिर देखा कि भीड़ जो है वो ऐसे ही नज़र, क्योंकि हम लोग देख ही नहीं थे मस्जिद की तरफ तब तक, देखा कि वहाँ तक भीड़ चली गई है और उसको मस्जिद को गिराए जाने का काम शुरू हो गया।
सीमा, जब आप कवर करने के लिए आपको भेजा जा रहा था तो आपको एहसास था कि इतना बड़ा कांड हो जाना है?
नहीं, इसका तो बिल्कुल एहसास नहीं था। ये एक एक हल्का सा शुभा था कि शायद ए, एक तरह से आक्रामिक आक्रामक और एक नाराज़ भीड़ हो सकती है जो हॉस्टाइल हो पत्रकारों को, तो हम लोग उस तरह से देख रहे थे कि जूते हमारे ठीक होने चाहिए, हम लोगों को बिल्कुल ठीक रहना चाहिए, तटस्थ वहाँ पे लगना चाहिए, लोगों से सवाल जवाब करने चाहिए कायदे से। वीएचपी ने उसके बाद कुछ प्रवेश पत्र टाइप आइडेंटिटी कार्ड्स वगैरह देने शुरू कर दिए थे एक दिन पहले कि आपको अगर कवर करना है तो इसको करें। तो एक तरह से एक बड़ा एक मैनेज्ड इवेंट टाइप था।
तो वीएचपी क्या बोलती थी कि हम क्या करने जा रहे हैं?
सांकेतिक कार सेवा करने जा रहे हैं। सांकेतिक शायद नहीं बोलती तो कार सेवा करने जा रहे हैं, उनको के पास कोर्ट की अनुमति थी।
अच्छा सीमा, आपकी बात से लग रहा है जिस तरह से journalist लोगों को हटाया गया वहाँ से, कैमरे वैमरे छीने गए, कि एक एक जैसे एक तैयारी थी कि गिराना है, लेकिन BJP के नेता, वीएचपी के नेता इसे बहुत इंसिडेंटल कहते हैं, कहते हैं कि उनका कोई हाथ नहीं है, ये उकसावा अपने आप हो गया, स्वतः स्फूर्त तरीके से हुआ। आपको क्या लगता है? आपकी राइटिंग में तो लग रहा है कि ये जैसे तैयारी थी।
हाँ, मतलब उसके बाद जैसा कि मैंने कहा कि उस वक्त तो ऐसा नहीं किसी को अंदाज़ा था कि मस्जिद गिर जाएगी शाम तक, लेकिन उसके बाद जब सारी चीज़ें देखी गईं, जो टेप्स जाके हमने दोबारा सुने कि लोग क्या बोल रहे थे वहाँ पे, और वो हमसे साफ-साफ बोल रहे हैं वहाँ के ऑर्डिनरी कार सेवक कि बारह बजे देखिएगा हम लोग क्या करेंगे, हम मस्जिद के अंदर घुसने वाले हैं। वो साफ-साफ बोल रहे हैं लोग उस तरह से, और बिल्कुल इसका पूरा अंदाज़ा था, इंतज़ाम था, जिस तरह से सुरक्षा कर्मियों का बिहेवियर था, जिस तरह से डीएम वहाँ पे, जिस तरह से पुलिस वाले वहाँ पे बैठ के एक तरह से ग्लेडिटोरियल, जैसे हम लोग रोम वोम का पढ़ते हैं कि बहुत बड़ा तमाशा हो रहा है कोई, उसको देख रहे हैं लोग, तो उसको तो देख रहे थे लोग और उनको पूरा अंदाज़ा था कि क्या हो रहा है। तो इस तरह की चीज़ अकस्मात नहीं हो सकती।
सेंट्रल फोर्सेस चले गई, पुलिस का ऐसा था, आईबी की सूचना सरकार को नहीं है कि ऐसा कुछ होने वाला है। ये ऐसा नहीं लगता है कि सब कुछ जैसे सारे स्तरों पर प्लान होके चल रहा है कि गिराना है?
हाँ, ये तो और एक एक बहुत किसी ने बरेली में अगले दिन मैं बात कर रही थी, उसने बहुत अच्छी बात कही कि अगर जो केंद्र सरकार का जहाँ तक की जहाँ तक भूमिका है कि अगर केंद्र सरकार जो थी, अगर उसने ये करवाया, वो साथ थी, तो ये बहुत बड़ा एक अपराध है कि अगर आप कह रहे हैं कोर्ट को, आप कुछ कह रहे हैं और आप ये कर रहे हैं और आपकी स्टेटेड पोजीशन भी BJP वाली नहीं है, और अगर नहीं पता था आपको तब भी आपको फ़ौरन सरकार को बर्खास्त किया जाए, खारिज किया जाए, सरकार को बिल्कुल हटाया जाए। तो ये तो सही बात है कि आपको न पता रहना और उसमें शामिल होना, इसकी दो ही चीज़ें हो सकती हैं। अगर आप एक प्रॉपर सरकार हैं जो अपना काम कर रही है, तो दोनों तरह से इसकी जिम्मेदारी तो सिर्फ हम प्रांत में जो सरकार थी, उत्तर प्रदेश में जो सरकार थी, जो पहली BJP की सरकार थी कल्याण सिंह के अंडर, उस पर पूरी जिम्मेदारी तो उस पर नहीं डल सकती। और एक और बात जिस पे हमको गौर करना पड़ेगा कि आठ दिसंबर की सुबह तक आर्मी को अंदर क्यों नहीं दाखिल होने की इजाज़त होती है? क्योंकि आर्मी तो चलिए छः दिसंबर को जो होना था हुआ, रात तक आ सकती थी आर्मी, अगले दिन आ सकती थी, लेकिन सुबह आठ आठ दिसंबर को दाखिल हो रही है आर्मी। तो इसमें तो बहुत क्लियर है कि कि इसमें सबका हाथ था। इससे इसमें कोई
सीमा, अब हमारे नए दर्शकों के लिए मैं Babri Masjid की उस कंट्रोवर्सी का, Babri Masjid राम जन्मभूमि मस्जिद के उस कंट्रोवर्सी के बारे में आपसे जानना चाहूँगा जो 1949 में शुरू हुई थी, वो क्या थी?
दरअसल ये एक बहुत बड़ा एक बिलीफ थी हमेशा से, और और ख़ास तौर पे हम लोग उन्नीसवीं सदी में देखते हैं जब वहाँ पे छुटपुट घटनाएं और तनाव होता है इसको लेकर और लोग चाह रहे हैं कि वहाँ पूजा करें, जबकि पूरे Ayodhya में और और लोग जानते हैं इस बात को कि जो पहले जाते थे Ayodhya इस विध्वंस के पहले, कि जगह जगह पे लोग आपको बताते थे, छोटे छोटे मंदिर थे और बहुत खूबसूरत शहर है Ayodhya, एक बहुत प्यारा शहर है, और वहाँ पे लोग बताते थे आपको कि यहाँ हुआ है राम जी का जन्म। तो कई इस तरह के जन्म स्थान थे, लेकिन धीरे धीरे कहना कि यहीं पे ठीक यहाँ पर जहाँ पर ये वाला ये वाली मस्जिद जो मीर बाकी ने बनाई है, ठीक यहाँ पे राम जी का जन का जन्म हुआ है, ये एक तरह से बिल्कुल तैयार एक चीज़ हो जाती है, बिल्कुल मूर्त रूप से लिटरली। जब वहाँ पे मूर्तियाँ प्लांट की जाती हैं 1949 में, वो एक स्टेज है जो कि बिल्कुल गांधी की हत्या के एक साल बाद होता है, और इस पर बहुत काम किया है धीरेन्द्र झा और कृष्णा झा ने, और पूरा उसको उनको उन्होंने पुलिस रिकॉर्ड्स देख के, तब के इतिहास को देख के पूरा कंस्ट्रक्ट किया है कि तब जब मूर्ति की स्थापना वहाँ हो जाती है, वहाँ पहले नहीं थी, उस ठीक उस स्थान पर मूर्तियों का प्रकटीकरण हो जाता है दिसंबर में, दिसंबर की एक रात को, जी बाईस सौ तेईस को, बिल्कुल ठीक जिसको कहा जाता है अंदर चबूतरे के अंदर।
मूर्तियाँ वहाँ पहले नहीं थी, मस्जिद के अंदर।
और उसके बाद ऐसे हालात होते हैं कि वहाँ पे ताला लग जाता है।
लेकिन फिर ये एक धारणा हो जाती है कि आपने कैद किया है रामलला को और यही एक जगह है जहाँ पे आ, उनका जन्म हुआ है। और उसमें क्योंकि, और मुझे लगता है कि शायद क्योंकि उससे एक एक डिसाइसिवली उसको शायद उससे डील नहीं किया गया, या हो सकता है कि उससे डील करना मुमकिन नहीं था क्योंकि वो फेथ से और आस्था से जोड़ दी गई थी एक बात।
लेकिन उस ज़माने में जब नेहरू का इतना बड़ा ऑरा था, सबके चहेते नेता थे, ये कितना मुश्किल होता कि एक जबरन रख दी गई मूर्ति को उठाकर, मतलब पूरी इज्जत के साथ बाइज्जत हटा दिया जाता, ये कितना मुश्किल होता उस ज़माने में करना।
जाहिर सी बात है बहुत मुश्किल था और असंभव था क्योंकि हो नहीं पाया। और नेहरू का इसमें बिल्कुल, और इसमें एक तरह से अगर आप देखें किस अन्य इस तरह के धर्म से जुड़े और राजनीति से जुड़े सवालों पर कि नेहरू एक तरह से अकेले अपनी पार्टी में भी, और ख़ास तौर पे यूपी कांग्रेस पार्टी जो थी उसका धर्म और आस्था वगैरह पे बड़े अलग राय थी उनकी जो नेहरू की राय थी। और जी जी, और उन्होंने काफ़ी डिफाई किया, मतलब नेहरू ख़त भी लिखते हैं उनका उनका ख़त भी जाता है कि ये क्या हो रहा है, हम ये अलाउ नहीं कर सकते हैं इस तरह की चीज़।
यूपी कांग्रेस से।
और क्योंकि पूरी एफआईआर दर्ज होती है, कांस्टेबल गवाही देता है और अभिराम दास की बात करता है कि इन्होंने वहाँ पे मूर्ति रखी है और ये सब चीज़ें दर्ज हैं, ये सब इतिहास का हिस्सा हैं, लेकिन वो उसको टर्निंग द क्लॉक बैक वो नहीं हो पाता है उस वक्त, और वो बिल्कुल बंद रहता है ताला। और ये तो राजीव गांधी छियासी में आके उन्होंने फिर ताला खोला तो वो बिल्कुल एक एक अलग ही डायमेंशन।
वो क्या वजह थी ताला खोलने की?
शायद उनको बताया गया, उनका ये मानना था कि उन, उन्होंने पूरी तरह से अपनी पोजीशन कंसोलिडेट कर ली है, शायद एक हिंदू वोट की ख्वाहिश थी, एक अपने और जनाधार को बढ़ाने की। कुछ लोगों का ये मानना है कि अरुण नेहरू जो उनके मुख्य सलाहकार उस टाइम पे उनको समझाते थे वो राजनीति, उनका ये मानना था कि ये किया जाए, लेकिन जो भी उसके कारण हो उसके नतीजे तो बहुत भयावह और बहुत गंभीर साबित हुए भारत के लिए।
सीमा, अब ये सवाल समझना ज़रूरी भी है ये बात कि 1990 ने भारत की जो सामाजिक चेतना थी उस पर क्या असर डाला? उसके बाद मुस्लिम कैसे देखने लगे भारत को और उससे पहले कैसे देखते थे? क्योंकि उन्होंने पार्टीशन भी देखा था, उसके बावजूद यहाँ थे और एक देश मानते थे। क्या नब्बे के बाद कुछ समझदारी, मतलब एक विश्वास डगमगाया उनका?
जी, बहुत, मतलब नब्बे का दशक तो जिसमें जिस पूरे संदर्भ में Babri Masjid का विध्वंस होता है, ये एक बहुत ही एक बिजी कह लीजिए आपको, एक बहुत ही मतलब पूरा जो भारत का बाज़ार है वो एक, एक बहुत ही उथल-पुथल का दौर है। और उसमें सिर्फ ये नहीं हो रहा है mobilisation, उस दौर में आप देखें तो मंडल कमीशन की आयोग को अनुमति दे दी गई, सहमति उसको दे दी गई है, और जॉब्स में आप सरकारी नौकरियों में आप जाति आधार पर, ओबीसी आधार पर आप एक हिस्सेदारी की आपने बात स्वीकार कर ली है केंद्र सरकार ने, उसकी उथल-पुथल है। और फिर इक्यानवे के बाद पूरा लिबरलाइजेशन, मतलब आपका जो आर्थिक एक बेस है और एक समझ है और एक वो, और ये इस पूरे संदर्भ में हो रहा है जहाँ सोवियत यूनियन ख़त्म हो गया है, तो एक India का पूरी जो एक ग्लोबल पोजिशनिंग है वो भी बदल रही है, उसका ओरिएंटेशन पूरा अमेरिका की तरफ, मतलब पूरा एक आप समझिए कि अगर कंसेंट्रिक सर्कल्स कई हैं तो कितनी उथल-पुथल और तमाशे चल रहे हैं यहाँ पर, और उसमें इसको सिचुएट करने की बहुत ज़रूरत है। और मुझे तो लगता है कि इसमें तो बहुत अभी शोध करना बाकी है कि नब्बे के दशक में जो कुछ भी हुआ उसका क्या असर, मतलब किसने किसे इम्पैक्ट किया। कई लोगों का ये मानना है कि नवउदारवाद जिसका, जिस दौर का मतलब शुरुआत, जिसका आगाज़ हो रहा है लिबरलाइजेशन के बाद, उस पे उसका बड़ा असर है इस तरह की Politics पे। और ये देखा गया है, हम, हमने यूरोप में भी देखा और कई एशिया के एरियाज़ में कि आप जिस तरह से अपने अस्तित्व, अपने रिलीजियस आइडेंटिटी को समझते हैं, नवउदारवाद उसको बहुत प्रभावित करती है, क्योंकि जितना आप गुड्स, वाइट गुड्स और एक परसूट ऑफ बेटर लाइफ की तरफ जाते हैं, उतनी आपकी, आपको चीज़ें खींचती हैं अपनी जड़ों की तरफ।
अच्छा। तो वो हेट्रेड भी बढ़ाता है क्या?
शायद हेट्रेड एक तरह से जो ट्रेडिशनल जगह होती थी, जो पंचायत का एक मौका होता था, फुर्सत होती थी, आप चाय पीते हैं साथ, उसमें फिर अलग इम्पेटस आ जाता है, मुझे नौकरी चाहिए, मुझे नहीं चाहिए, विष्णु को नहीं मिलनी चाहिए नौकरी।
हम्म।
और मेरे को लगता है कि भाई तो हो सकता है मेरी ज़िंदगी और बेहतर हो सकती है, मैं एक और वॉशिंग मशीन ख़रीद लूँ, मैं एक और फ्रिज ख़रीद लूँ। तो हालांकि कई चीज़ें उसमें एक लिबरेटिंग भी लगती हैं कि अगर सब लोग एक, एक तरह से चीज़ें खुल रही हैं, आखिर इसको ओपनिंग अप भी कहा जाता है, इसको लिबरलाइजेशन भी कहा जाता है, लेकिन दूसरे तौर पे कई जो बुनियादी और सामाजिक चीज़ें थीं और जो रूट्स थे और कनेक्शंस थे वो टूटते हैं, और उसका सब्स्टिट्यूट क्या होता है ये क्लियर नहीं है।
हम्म।
या तो आप टीवी देख रहे हैं जो आपको एक अलग तरह की चीज़ बता रहा है, क्योंकि लिबरलाइजेशन का पूरा मीडिया नैरेटिव से भी बड़ा गहरा संबंध है। और सोचिए ये सारी चीज़ें सिर्फ तीन या चार साल में हो रही हैं सारी मिला के, और तो ये तो बहुत सारी चीज़ें इस ग्लास में डाल के हम हिला दें तो किस तरह के का, का रंग ये ग्लास इख्तियार करेगा, उसको समझना ज़रूरी है।
अच्छा। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
तो उस उथल-पुथल के माहौल में ये भी हो रहा था।
मतलब मुस्लिम, मैं यही पूछ रहा था कि मुस्लिम किस तरह से भारत को देखने लगे, अगर आप बता सकें।
मैंने आपके सवाल का जवाब नहीं दिया। हाँ, कोशिश करती हूँ। देखिए, 1947 के बाद का के दौर पे तो भारत ने एक तरह से, और ये स्वतंत्र भारत को एक बहुत बड़ा क्रेडिट जाता है कि 1950 में उसने जिस हद तक भी हो सकता था उसने एक लाइन ड्रॉ की। मतलब कि ऐसे देश ने जिसने इतने रेफ्यूजीज़ देखे, जिसका जिस जो अलग हुआ, बंगाल का इतना बड़ा हिस्सा, पंजाब का बड़ा हिस्सा, सिंध चला गया, इतना उसने Violence देखा, लेकिन फिर भी आपके founding fathers of modern India ने इस बात को कबूला कि India पे सबका हक है। मतलब आपका जो रंग है, लिंग, Caste, Religion, आपका हिंदुस्तान है। और कितने लोग नहीं गए, मतलब ये पूरी मत, इस पे तो फिल्में बनी हैं और कितनी चीज़ें लिखी गई हैं, गर्म हवा का पूरा वो है कि लोगों ने भारत को कबूला क्योंकि ये हम सबका भारत था, सबका खून शामिल था यहाँ पर। उसके बाद भी जो चीज़ें हुई, ब्रॉडली भारत में एक कॉम्पोजिट बाय लॉ, और एक कम से कम आपके जो स्टेटेड आइडियल्स थे, बड़ा गुरूर था हिंदुस्तान में, मुसलमानों को था, क्रिश्चियंस को था, हिंदुओं को था, सबको लगता था कि यार हम तो अलग हैं। ये जो मैडनेस चल रहा है हमारे चारों तरफ, हम जो श्रीलंका में देख रहे हैं और पाकिस्तान को देखिए, बांग्लादेश को देखिए, हम तो अलग हैं। तो एक तरह से धाक और हमारी तो भाई चलती थी यहाँ पे, क्योंकि हम एक अपवाद थे पूरे दक्षिण एशिया में। वो शायद एक एक्सेप्शनलिज्म और एक गुरूर वो टूटा, मतलब उसमें शीशे में, हाँ बानवे में, हाँ, क्योंकि उसमें आपने क्या किया, आपने एक पॉलिटिकल इवेंट के तौर पर आपने एक पूरा एक mobilisation exercise एक political party करती है और उसमें वो धर्म को खींचने में कामयाब हुई।
नाइन्टीज Babri Masjid के साथ। कामयाब।
तो वो ये कोई शंकराचार्य या वो नहीं चला रहे हैं, ये तो एक political event था, ये तो एक political mobilisation था, इसमें इससे धर्म दूर दूर तक था, लेकिन आप उसमें धर्म और आस्था को ले आए और आपने फिर धर्म और आस्था को एक गैर हिंदुओं से इसको एक डिफ्रेंशिएटिंग कर दिया, रादर दैन एक सबको साथ लेकर। और आपने सिटीजनशिप वाले क्वेश्चन पे आप इसको इसलिए गिरा रहे हैं क्योंकि ये मुसलमानों की बनाई हुई है और ये बाहरी है, ये फॉरेन है। तो उससे आपने कई बेसिक चीज़ें जो एक आज़ाद भारत, स्वतंत्र भारत और जो रिपब्लिक ऑफ India की जो बुनियाद थी, उसमें आपने काफ़ी हद तक दरार डाल दी।
मतलब धर्म और सिटीजनशिप को गड्ढमड्ढ कर दिया है। इसके बाद एक तरह से एक धर्म का होना भारतीय होने की निशानी बन जाता है और उस धर्म का ना होने को आप गैर हिंदुस्तानी की तरह परिभाषित भी करने लगते हैं। ये अब आते हैं उस सारे घटनाक्रम के बाद क्या हुआ है। एक अन्याय हो गया है, उस अन्याय को जो पीड़ित है उस समुदाय को न्याय देने के लिए जो प्रक्रिया हुई है उस पर मैं बात करना चाहता हूँ। आपने जो Caravan के लिए स्टोरी की है उसमें एक बहुत लंबा हिस्सा इस पर है कि कैसे कमीशन बनता है, सीबीआई इंक्वायरी होती है, लेकिन रिज़ल्ट हम देख ही रहे हैं क्या हुआ है अभी हाल के Supreme Court के फैसले के बाद। सबसे पहले बताइए कि सीबीआई का रोल क्या था इसमें।
देखिए, ये क्योंकि मुझे लगता है ये तीनों चीज़ें जो थीं, जैसे सीबीआई, लिबरहान और अदालतें, जो तीन धड़े थे, जो संस्थागत जिनको कहा जाए कि इंस्टीट्यूशनल वेज थे जिससे आप इस तरह के एक हिस्से, एक हादसे से आपको डील करना चाहिए था। जो एक चीज़ जिसे सबको कॉम्प्रोमाइज़ किया वो था वक्त। आपने इतना टाइम लगाया क्योंकि आप शायद ख़ुद इस बात को लेके क्लैरिटी नहीं थी कि हमें किस तरह का एक इंडिपेंडेंटली, एक इंस्टीट्यूशनली हमें क्या पोजीशन लेनी है इस पे। उसमें जो डिले आपने की, तो आप उसको जिसको कहा जाए क्लोजर एक आप प्रोवाइड नहीं कर पाए, या क्लोजर की कोशिश भी नहीं हुई। एक ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन की जिसमें वो समाज क्या जहाँ पर जिस तरह, इस तरह की चीज़ें ना हो, होता है जहाँ पे जिसको हम कहते हैं ये प्लूरलिज्म का एक शैडो है, एक उसकी एक साया सा होता है, आपको डील करना पड़ता है। मतलब सोशल कोएग्जिस्टेंस, एक साथ रहना, ये मुश्किल चीज़ें हैं। उसको हर वक्त it needs work, it needs oiling, it needs a lot of thinking, वो हम शायद नहीं प्रदान कर पाए। तो वो जो एक टालने वाली बात हो गई कि वो चल रहे हैं सूट तो वो चल रहे हैं, कुछ हद तक इसलिए थे क्योंकि कई कई बार चीज़ें चलती हैं हमारे यहाँ, सिविल सूट क्रिमिनल सूट चलते हैं इतने साल, लेकिन उससे ज़्यादा एक हिचकिचाहट थी क्योंकि इसने मेजॉरिटी कम्युनिटी सेंटिमेंट को इस तरह से एक लेवल पे प्रोवोक कर दिया था कि शायद लोग सामने आकर खुलकर उस पर ओनरशिप नहीं ले पा रहे थे कि इसको किस तरह से हमें डील करना है। लिहाजा आपने इतना वक्त दे दिया उसको कि वो बिल्कुल ढलते ढलते एंड ऑल वो शायद इसी तरह जाती। और जब एक प्रकार से पॉलिटिकल एक बिल्कुल अलग तरह के लोग आए, मतलब जो लोग रिस्पॉन्सिबल, जो लोग बिल्कुल साथ थे उसके, जो लोग रथ यात्रा पे सवार थे, जो उसका हिस्सा भी थे शायद, जब वो इन पोजीशंस ऑफ पावर आ गए, तब आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते थे इस तरह के एक इंस्टीट्यूशनल रिस्पॉन्स से?
जैसे आपने अपने पीस में लिखा है कि 1992 में मस्जिद गिरी है और आपकी गवाही, आप और अन्य पत्रकारों की जो वहाँ मौजूद थे, वो 2014 में सीबीआई लेती है। इतना गैप।
नहीं, सीबीआई ने शायद बीच में भी बात की है, लेकिन तब तक वो चल रहा है। हम लोग बेसिक फर्स्ट प्रिंसिपल्स भी तब बता रहे हैं 2014 में, और कोई कोशिश नहीं है कि आप या तो हमारे कई पत्रकार साथी जो फोटोग्राफर्स हैं जिनके पास बहुत वैल्यूएबल एविडेंस विद नेगेटिव्स वगैरह थी कि आप उसको सर्टिफाई करवा लें। मतलब या तो ख़ुद उनको लगा कि ये शायद धर्म से जुड़ गया उनके जहन में भी, या फिर उनकी जो एक पॉलिटिकली एक जो बेस्ट ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज़ वगैरह भी थी उस वक्त, उनकी ये कोशिश की यार इसको अब मत पढ़ो, इसमें शायद हम इसको पार्ट लेंगे, हम इसको पार कर लेंगे। और कुछ ऐसा शायद भारत को भी लगा कि ये अब दौर शायद गुजर चुका है, क्योंकि जब BJP की सरकार बनती है, BJP की छः साल सरकार चली, अटल जी के प्रधानमंत्री थे, दो दफ़ा उन्होंने शपथ ली, तब उन्होंने तो पाँच साल जब चली सरकार, उन्होंने तो इसको ठंडे बस्ते में औपचारिक रूप से डाला। तीन चीज़ें थी, कश्मीर, धारा 370 का मामला, यूनिफॉर्म सिविल कोड और Ayodhya, क्योंकि इस इसका पोटेंशियल पता था लोगों को कि ये सामाजिक आपके ताने बाने को क्या करेगा, वो तो डाला गया। फिर दस साल आपकी यूपीए की सरकार रही, तो ऐसा नहीं है कि ये हर वक्त उफान पे या ये दम भर रही थी हर वक्त। कई दफ़ा तो इसको सॉर्ट आउट लोगों को लगा कि क्या है, हम तो अब स्वीडन की तरह हो गए हैं, अब तो हम आंकड़ों पे बात करेंगे, अब हम हेल्थ पे बात करेंगे, हम एजुकेशन पे, हम समाज सुधार पे बात करेंगे। लेकिन ये तो 2014 के बाद अब ऐसे हालात हो गए हैं कि 30 साल बाद हम और आप बैठ कर इसको बिल्कुल एक कल की बात सी लग रही है, अब हम बात कर रहे हैं।
बिल्कुल, और बहुत ही खतरनाक सी भी लग रही है, एक इनजस्टिस हुआ है लेकिन जस्टिस की कोई कोशिश नहीं। और जहाँ जिन इंस्टीट्यूशन से उम्मीद थी उन्होंने भी लगातार फेल ही किया है जस्टिस को लेके। जैसे कोर्ट से उम्मीद कर रहे थे, जैसे कोर्ट में तो मालिकाना मेरे ख्याल से ज़मीन के कब्ज़े का था कि किसकी ज़मीन है, लेकिन इसको किस तरह से, इस बारे में थोड़ा प्रकाश डालिए कि कोर्ट को जो चीज़ पे फैसला सुनाना था उस पर ना सुना के और कहीं चले जाती है ये मामला।
नहीं, कोर्ट में तो जो 2019 में ख़ास तौर पे दो इसके वर्डिक्ट थे, एक आपके श्रोताओं को, देखने वालों को तो पता ही होगा कि जो पहला वर्डिक्ट था जो इलाहाबाद हाई कोर्ट देता है, वो इसको एक प्रकार के पार्टीशन सूट में तब्दील कर देता है, वो एरिया को डिवाइड कर देता है, तीन हिस्से में डिवाइड कर देता है कि, और बड़ा ही बटा हुआ वर्डिक्ट था, अगर उसको सब साथ रखा जाए तो ऐसा लगता है कि वो तीन हिस्सों में डिवाइड कर रहा है।
अच्छा। तीन हिस्से में डिवाइड।
इससे तीनों जो पार्टीज थी वो नाखुश थी, और जब अपील होती है तमाम तरह की, फिर Supreme Court जाता है मामला, और पूरा भरोसा है Supreme Court पे, क्योंकि स्पेशली जो मस्जिद वाला जो पक्ष है वो तो पूरी तरह से उसको भरोसा है कि Supreme Court जो है वो न्याय करेगा, और वो फिर आता है मामला Supreme Court में।
हम्म। हम्म।
लेकिन तब तक शायद माहौल भी इतना एक अजीब-व-गरीब हो गया, और जो उस वक्त चीफ जस्टिस थे, जो जो चीज़ें हैं उस पूरे ऑर्डर में भी, कि वो इस बात को रिकग्नाइज़ कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि इसको सुनियोजित तरीके से इसको किया गया और इसको ये एग्रीजस घटना है, ये गलत है और वैंडलाइजेशन हुआ है, लेकिन फिर भी आप पूरी ज़मीन उधर अवॉर्ड कर दे रहे हैं। और मुझे लगता है एक और बहुत बड़ी गलती हुई, और ये हुई शायद कुछ साल पहले, शायद 2000 के बाद वगैरह, कि इसको पूरा एक हिंदू पक्ष और मुस्लिम पक्ष के रूप में देखा गया। ये तो बहुत गलत बात था, बात थी।
बिल्कुल, बिल्कुल।
मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप इसको हटा दें, इसमें इसका एक एलिमेंट है, भाई एक मस्जिद का मामला है और कुछ लोग एक दलील कर रहे हैं राम टेम्पल की, लेकिन आप इसको एक पंचायत, खाप पंचायत टाइप तो नहीं देख सकते ना कि हिंदू और मुस्लिम पक्ष, इसमें एक क्राइम हुआ है, एक एक्शन हुआ है, इसको एक मॉडर्न सिविलाइज सेक्युलर सोसाइटी किस तरह से देखेगी?
बिल्कुल।
उसको सेंसिटिवली देखें आप, आप उसको इसमें अकोमोडेशन की बात करें, आप ये सब करें, लेकिन उसको आप ठीक ऐसे आप कर रहे हैं जैसे कि दोबारा पार्टीशन का एक रनअप हो रहा है। तो मुझे लगता है उस तरह की फ्रेमिंग भी जो शुरू हुई उसके बाद वो हुआ। और फिर 2019 का वर्डिक्ट तो आप देख ही रहे हैं कि किस तरह से उसको पूरी तरह से उन्हीं लोगों को अवॉर्ड किया गया जो कि जिनके नाम एज अक्यूज थे उस Babri Masjid के विध्वंस के मामले में।
मतलब ये माहौल ऐसे बनता है ना, मैं जैसे श्री श्री रविशंकर का स्टेटमेंट में देख रहा हूँ, कह रहे हैं कि Babri Masjid के बारे में जो फैसला है अगर वो उल्टी दिशा में जाता है यानी मुस्लिम दिशा में जाता है तो सीरिया जैसे हालात हो जाएंगे। मतलब एक तरह से एक माहौल कोर्ट को भी जैसे एक प्रेशर बन रहा है, पॉलिटिकल प्रेशर तो है ही है क्योंकि इस तरह की सरकार भी है इस वक्त, लेकिन कोर्ट को क्या इन सब थ्रेट से दबाव महसूस करना चाहिए क्या? जैसे एक सामूहिक विवेक की बात आती है जो अफजल गुरु के मामले में भी मैंने देखा, हम सब ने देखा कि वहाँ भी कोर्ट की दलील क्या ऐसी हो सकती है कि सामूहिक विवेक को तुष्ट करना है इसलिए फांसी दे दो, या सामूहिक विवेक को तुष्ट करना है इसलिए मंदिर बना दो?
नहीं, ये तो बहुत आप सही कह रहे हैं कि ये तो बिल्कुल गलत बात है और ये एक भारत को बहुत इससे नुकसान होगा, ऐसे Babri Masjid के ही मसले में नहीं, लेकिन कोर्ट की क्या जिम्मेदारी है एक इस तरह के प्लूरल समाज में जहाँ हर तरह की स्ट्राइफ है, बहुत असमानताएं हैं और तरह तरह की चीज़ें, तो इसमें मुंसिफाना <laughs> एक फ़ैसला लेना और एक अपीजमेंट और हम एडजस्ट कर लें किसी तरह से कि, और कोर्ट का कि यही तो खूबी है, इसलिए शायद कोलिजियम सिस्टम बना है सब कुछ, कि आपको चुनाव तो नहीं लड़ना है, आपको तो वहाँ बैठ कर बिल्कुल एक कोल्ड ब्लडेड तरह से आपको मुश्किल बातें कन्फ्रंट करनी है और आपको फैसला देना है और आपको ये भी जानना है कि आप कहाँ फैसला नहीं दे सकते हैं और आपको मीडिएशन सजेस्ट, आपको जो करना है। तो बड़ा मतलब पावर है हमारे कोर्ट्स को, और एक तरह से शायद let down ही था। और जो अब राज्यसभा एमपी हैं रंजन गोगोई, उन्होंने जो अपनी किताब में लिखा है कि वो वाइन पीने गए उसके बाद और सबसे बेहतरीन वाइन ताजमहल होटल में दिल्ली के उन्होंने पी और I picked up the tab, मतलब उन्होंने खुद उसका बिल अदा किया और सारे जजेस के साथ और फोटो खींची वहाँ पे ताज मानसिंह में और वो डाला है उन्होंने अपनी किताब में। तो इससे तो पूरी जो हमारा बिल्कुल जो जो दूसरा ढांचा है हमारे पूरे इस रिपब्लिक का, उससे उस पर तो बहुत आस्था का माहौल नहीं बनता है।
अच्छा, पर्सनली अगर मेरे से मैं अगर बोलूँ तो मुझे लगता है कि जिस जगह जो चीज़ थी वो ही होनी चाहिए, तभी न्याय होता है। जैसे पॉलिटिकल पार्टियों का भी स्टैंड जो रहता है, जो मुझे तो बेचैन करता ही है, जिस तरह की बातें वो करते हैं। कभी कोई कहता है कि यूनिवर्सिटी की ज़रूरत है इसलिए उस जगह पे यूनिवर्सिटी होनी चाहिए पहले, अब तो खैर मंदिर ही बन रहा है। कोई कह रहा है स्कूल होना चाहिए, कोई कह रहा है, यहाँ तक भी कह रहे हैं कि टॉयलेट भी हो जाने चाहिए। लेकिन कोई political party ऐसी नहीं है क्या जो कहे कि नहीं, जो अन्याय हुआ है उसकी परिपूर्ति तो तभी होगी जब वहाँ पर जो था वही बने?
नरसिम्हा राव ने ये बात कही थी दूरदर्शन में, उनका एक state of the nation address था और वो छः दिसंबर की रात को जो उन्होंने दिया था, जब बहुत हालात, जब खबर फैल गई कि पूरी तरह से ध्वस्त हो गया है, Babri Masjid अब नहीं है, तब उन्होंने कहा था कि उसकी तामीर दोबारा होगी, उसका पुनर्निर्माण होगा। लेकिन उसके बाद ये बात कभी हुई नहीं।
ये कहा था नरसिम्हा राव ने।
ये ना कहा था उन्होंने, ये दूरदर्शन के रिकॉर्ड्स में होगा, आप लोगों ने सुना है।
अच्छा, ये तो बहुत बड़ी बात है।
ये बहुत बड़ी बात है। लेकिन वाइट पेपर उसके बाद जो आया फरवरी तिरानवे में, भारत सरकार ने एक वाइट पेपर शाया किया, प्रकाशित किया, उसमें इसका जिक्र नहीं। उसके बाद तो शायद सिवाय बाबरी मस्जिद रिकंस्ट्रक्शन कमेटी के किसी और ने वो बात नहीं कही। हाँ, ये मुश्किल सवाल है कि एक ब्रॉड एक इतिहास के दौर में आप क्या कंस्ट्रक्ट और रिकंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। टर्की में हमने देखा है हागिया सोफिया है, क्या अगर वो डिमोलिश होता है तो हम लोग कर सकते हैं। तो ये एक मुश्किल सवाल है क्योंकि शायद उसमें फिर एक मतलब बदला नहीं कहना चाहिए, लेकिन फिर हम किस तरह से उसको रिकनसाइल करें एक तरह के इवेंट को, इसमें एक क्रिएटिव आपको एक कदम उठाना पड़ता है। और मुझे लगता है कि ये जिस तरह के लोग हैं जो कह रहे हैं कि स्कूल बना देना चाहिए वगैरह, ये उसको इंसल्ट नहीं कर रहे हैं, ये उसमें से वो धर्म का और उत्तेजना, उत्तेजित करने का लोगों को वो एक कंपोनेंट हटाने की कोशिश कर रहे हैं, मुझे जहाँ तक समझ है। और मुझे तो याद है India टुडे ने तो बहुत ज़बरदस्त इस पर एक इशू किया था पूरा, तो कोई कह रहा था इस पर स्कूल बनना चाहिए, हॉस्पिटल और एक एक आर्ट एग्जीबिशन होनी चाहिए, यहाँ पे तो बच्चों के लिए वो होना चाहिए। तो शायद इशू पड़ा होगा कहीं, या जनवरी का इशू था या फरवरी का इशू था, तो बहुत जल्दी उन्होंने इस पर पूरा वो किया था कि वहाँ पे क्या होना चाहिए।
ये तो मंदिर ही क्यों बना फिर? <laughs> ये भी बात है।
वो तो जो जो सामाजिक और जिस तरह से Politics भारत की गई, जो ताकतें हैं जो कि जिनमें इतनी कुव्वत है कि वो इसके डायरेक्शन को डिटरमिन कर सकें और बदल सकें, वो शायद कन्विंस्ड हैं कि यही एक बात है। और जो काम आडवाणी ने शुरू किया बिल्कुल धड़ल्ले से उस टाइम पे अपनी रथ यात्रा के थ्रू और बाबरी मस्जिद के थ्रू, वही काम एक तरह से जो वर्तमान में हमारे जो प्रधानमंत्री हैं वो खुद बैठ के जब पूजा कर रहे हैं राम टेम्पल में, तो वही कर रहे हैं। यानी आप एक प्रकार से अपने आप को एक धर्म गुरु के रूप में स्वीकृति दिलवाना चाह रहे हैं अपने आप को, और आप एक पॉलिटिकल एंटरप्राइज में आप धर्म को साथ लाके अपने आप से आस्था को जुड़वाना चाह रहे हैं, क्योंकि उससे आपके जो पॉलिटिकल और आइडियोलॉजिकल गोल्स हैं वो मीट होंगे।
अब जबकि हम कार्यक्रम के अंतिम चरण में भी हैं, एक लिब्राहन कमीशन के बारे में भी बात कर लें, उसने क्या नतीजे निकाले थे, उसमें आप भी पेश हुई थी, आपकी गवाही है उसमें, क्या नतीजे थे उसके?
लिब्राहन कमीशन तो काफ़ी, मुझे लगता है इन तमाम चीज़ों को अगर देखा जाए, कोर्ट के फैसले हों या सीबीआई कोर्ट ने जो कहा हो और लिबरहान को हम देखें तो Liberhan, justice Liberhan commission report में तो शायद सबसे ज़्यादा वो गए हैं इसकी जड़ में। उन्होंने पूरी फंडिंग की बात की, उनका ये मानना था कि ये बिना किसी कंस्पिरेसी या ये सुनियोजित तरीके से ही हो सकता था जो हुआ है, उनका ये कंक्लूजन था।
तो कोर्ट ने ये ध्यान में रखा फैसले के समय?
तो कोर्ट ने खुद ही कहा है, आई थिंक हमने अपने पीस में भी ये लिखा है इसको कि कोर्ट खुद कह रहा है इस बात को कि ये था, ये तो ये हुआ और ये वैंडलिज्म था, लेकिन एक तरह से ऑलमोस्ट लग रहा है कि वो पन्ने जोड़ दिए गए हैं अगले फैसले से, बिल्कुल ऐसी स्टिक किए हुए हैं, क्योंकि फिर बिल्कुल पलट दूसरी बात, मतलब फैसला उस तरह का नहीं, ये ऑब्जर्वेशंस वगैरह हैं पूरी कोर्ट में और दो तीन दफ़ा इसका जिक्र है कि, लेकिन इस बात की कोई उनको अवेयरनेस नहीं कि अगर बाबरी मस्जिद ध्वस्त नहीं की जाती तो आप ये सब उसको दे नहीं सकते थे, तो आपको, आप कैसे उससे अपना मुंह मुकर सकते हैं, आप उससे मुंह मोड़ सकते हैं अपने इस विध्वंस के मामले से।
जो नेता इसमें शामिल थे, आजकल तो वीडियो भी मिल जाते हैं, मैं अटल बिहारी वाजपेयी के वीडियो भी देख रहा था कि वो मतलब सटली कह रहे हैं कि हाँ नुकीले पत्थर हटाने, तो जो नेता उस वक्त शामिल थे वो अभी भी हैं, कई नेता हैं, उन पे किसी पे कार्रवाई हुई है इस अपराध के लिए?
नुकी, नुकीले पत्थर, जी जी जी। नहीं, उस पे तो जो दो साल पहले जो सीबीआई कोर्ट ने कह दिया ना कि इसके लिए तो कोई जिम्मेदार, हमारे पास कोई सबूत नहीं है, जबकि खुद वो नेता कह रहे हैं, उमा भारती जी खुद कहती हैं कि मैं क्यों, मैं तो बिल्कुल बेल नहीं मान सकती, वो खुद स्वीकार कर रहे हैं अपना रोल। इनफैक्ट आडवाणी जी का जो स्टेटमेंट है जब सबको बरी कर दिया गया, उसके बाद जो स्टेटमेंट वो सबसे बड़ा एक कन्फेशनल स्टेटमेंट है कि हम तो इसमें शामिल हैं पूरी तरह से और हमको बहुत गर्व है इस पर। तो ये बड़ी अजीब बात है कि जो लोग खुद जिन पे आरोप था वो तो उससे नहीं मुकर रहे हैं, लेकिन अदालत इस बात को, सीबीआई कोर्ट इस बात को मानने को तैयार नहीं।
अच्छा, ये बड़ी मज़ेदार बात हो रही है आजकल। मैंने देखा SIT की जो रिपोर्ट आई थी Gujarat वाले में भी, उसमें भी बोला कि कंस्पिरेसी नहीं है। हमने एक प्रोग्राम भी किया था हरतोष के साथ, लेकिन अभी चुनाव में वो कह रहे हैं कि हमने अच्छा सबक सिखाया था, ऑलमोस्ट इसी तरह की बात है, अमित शाह का बयान है 2002 के बाद, और इटरनली शांति छा गई है। मतलब ये लोग क्या इंतज़ार करते हैं कि जब कोर्ट हमको बरी कर देगी तब हम इसका क्रेडिट लेना शुरू कर देंगे?
हाँ, नहीं, I think मेरे को पे इनके क्रेडिट में ये तो कहना पड़ेगा, ये कंटिन्यूसली क्रेडिट तो ले रहे हैं, मतलब खुल के तो बोलते हैं इस बात को। वो बस ये है कि फंक्शनली आपको कोर्ट को कुछ बोलना है तो आप बोल दीजिए। तो ये तो एक बहुत ही एक बहुत सिनिकल एक्सरसाइज।
इन बयानों का कोर्ट में एडमिशन नहीं होता है क्या?
नहीं, देखिए, कोर्ट ने तो इस बार जो पूरे सबूत थे उनके पास, वीडियो सबूत, फोटोज़, कंटेम्पोरेनियस नोट्स जो journalist लाते हैं, जिनकी हैसियत जो कि कोर्ट ऑफ लॉ में बड़ा उनका एक वो होता है, स्टेटस होता है, उन सबको तो आपने फेंक दिया बाहर। तो इन बयानों को क्या लेंगे लोग?
सीमा, जैसे अब लोगों से हम जब बात करते हैं तो कई लोग हमें ये कहते हैं कि वो तो गुजर गया वक्त, मतलब वो हो गया जो होना है, उससे आगे देखिए, उस पर चिपके मत रहिए। और उसके बावजूद भी जब 6 दिसंबर आने लगती है तो उस पर लिखा जाता है, आपने खुद लिखा है। आपको लगता है कि वो समय अभी गुजरा नहीं है, कहीं ना कहीं हमारे ऊपर अभी भी लटक रहा है?
हाँ, उसका साया तो ज़रूर है। मैं बहुत चाहूँगी कि वो ख़त्म हो जाए और मैं उसको उसको बेरी कर दिया जाए, लेकिन उसका साया तो है। आप जिस प्रकार से ये बुलडोज़र एक प्रकार का एक राजनीतिक एक स्लोगन बन गया है, उसमें भी एक शबाहत आती है Babri Masjid में जो हुआ, डेमोलिशन एज जस्टिस, कि आप बिना उसके, बिना कानून को और जान के बिना कानूनी उसकी कार्रवाई की आप डिमोलिशन कर रहे हैं। जिस तरह के स्लोगन्स उस वक्त दिए गए थे और और वीडियो कैसेट्स में और ऑडियो कैसेट्स में वो बिकते थे उस वक्त, और हेट उस पर वो जनरेट की जाती थी, वो आज तक ज़िंदा है। वो भले यूट्यूब पे हो, उसका माध्यम बदल गया है, लेकिन उसमें जो तथ्य थे, उसमें जो बातें थीं, उसकी गूंज आज सुनाई देती है। और एक प्रकार से जो सो कॉल्ड मॉन्यूमेंट्स पे जो अटैक आता है, ताजमहल पे की बात, कुतुब मीनार की बात चली गई, तो वो एक प्रकार का एक ज़ीरो पॉइंट उससे आगे बातें जा रही हैं उस दिशा में। और अब तो बहुत क्लियर है कि Gyanvapi की जिस तरह से बात हो रही है, मथुरा की जिस तरह से बात हो रही है, कि उन चीज़ों को ज़िंदा रखना, उनको कॉन्टेस्ट बनाना, मतलब जहाँ पर भी आपको एक प्रकार का एक गंगा जमनी देखनी चाहिए कि वहाँ पे दो लोगों की श्रद्धा है, वो तो एक मीटिंग पॉइंट होना चाहिए, आप उसी को एक डिवाइड बना रहे हैं। और मुझे लगता है कि हम सो कॉल्ड लव जिहाद की भी जहाँ बात करते हैं कि जहाँ आपको सेलिब्रेट करना चाहिए कि दो लोग आ रहे हैं, वो एक पॉइंट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट बन जाता है, क्योंकि आपका राजनीतिक ऑब्जेक्टिव बिल्कुल दूरी बनाए रखना और उसको बढ़ावा देना है।
अब आपकी पिछले पीस के अंत में आते हैं कि एक ईमानदार इसका विश्लेषण की ज़रूरत है। आपने reckoning शब्द का इस्तेमाल किया है, वो क्या है, आपको क्यों महसूस होता है इस बारे में?
आप देखिए, जैसा कि हम सब लोग जानते हैं, हम समझते हैं, हम सब लोग भारत में जो रहते हैं कि इतनी सारी डाइवर्सिटीज़, अलग तरह के लोग, अलग तरह की हमारी ड्रीम्स, इमेजिनेशंस, धर्म, फेथ, रहन सहन, खाना पीना, इसमें बहुत एक इसमें हमेशा काम करने की ज़रूरत है। और जो नई हमारी डेमोग्राफिक है, एक यंग लोग जो बिल्कुल जो जो is a fact of how population has grown कि वो एक टाइम पे वो बड़े हुए, जिनके पास उस तरह का शायद वो एक मेमोरी नहीं है, एक शेयर्ड वो उनका एक पास नहीं है, उसके लिए तो बहुत ज़रूरी है कि हम सब लोग इसकी ज़िम्मेदारी लें। मतलब बहुत हद तक एक प्रकार से पॉलिटिशियंस को आउटसोर्स कर दिया जाता है एक आ, समाज को साथ रखना या एक शेयर्ड फ्यूचर, एक उसकी कल्पना करना, एक कल के भविष्य की, या भारत क्या होगा आज से दस साल बाद, क्या हम एक साथ हैं या हम आपस में एक एक इंटरनल एनिमी की तलाश में हैं कि हम हमेशा आप पे बंदूक दाग सकें ताकि मैं अपने सपोर्टर्स को साथ रख सकूं। तो ये तो बहुत बुनियादी सवाल दोबारा हिंदुस्तान अपने आप से पूछ रहा है और जो जिस तरह के जवाब ज़ोर से दिए जा रहे हैं उससे तो एक घबराहट ही हो रही है। एक बहुत अच्छी बात अब आजकल जैसे कि पश्चिमी देशों में जहाँ पे एम्पायर और कॉलोनियलिज्म से रिकन्सिलिएशन की बात है, एक बहुत अच्छी बात आजकल के लोग कह रहे हैं जिसको जिस जिसमें शायद हम लोगों के लिए भी सबक है कि इसमें किसी प्रकार की गिल्ट की बात नहीं है। वो भले ही Caste सिस्टम हो, वो मंदिर तोड़ने, मस्जिद तोड़ने, बुद्धिस्ट विहारों को तोड़ने की बात हो, पास्ट, अतीत, ये तो बहुत बड़ी चीज़ें हैं। पाँच हज़ार सालों में क्या क्या नहीं हो जाता है, होता रहता है, हर तरह की चीज़ें हुई हैं। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे बिल्कुल दूध की नदी बह रही थी पहले और BJP ने आके पूरा वो आ, मसले क्रिएट किए हैं। भाई हर तरह के मसले थे, हर तरह के लोग आए और जुल्म हुए हैं, वो हुए हैं। लेकिन आज 2022 का इंसान भारतीय किस तरह से इन चीज़ों को देखता है, ये तो हम पे टिप्पणी है ना। ये अलाउद्दीन खिलजी या राणा सांगा और मेवाड़ पे तो कम टिप्पणी है, ये तो हम पे बताता है कि हम किस तरह के इंसान हैं। और अगर हमें आगे जाना है और एक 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 साथ और एक भारत को एक साथ लेना, ये तो हम पे सवाल है। तो मुझे लगता है कि ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन की जो बात होती है उसमें दोनों चीज़ों पे ध्यान देना पड़ेगा, मतलब जो तथ्य बीते हैं और जो हमारी एक साझा भविष्य की कल्पना है और एक सोच है, और आ, वो तो करना पड़ेगा। और मुझे लगता है वो शायद आ, हर तरह से होती है, वो छोटी छोटी गोष्ठियों में हो सकती है, वो आपके मीडिया के नैरेटिव में हो सकती है, वो आपकी स्कूल के सिलेबस में हो सकती है, वो आपके शायद WhatsApp messages, good morning messages में भी हो सकती है। लेकिन अभी तो जो सारे आसार दिख रहे हैं वो तो ठीक उसके विपरीत दिख रहे हैं। और आज ही प्यू सेंटर की रिपोर्ट शायद किसी अखबार में आई है कि भारत में जो आपसी सौहार्द का जो एक इंडेक्स उन्होंने कई कई चीज़ों का मयार बनाकर उसको मेजर किया है, वो तो इस वक्त दुनिया में सबसे डरावना है। मतलब आपका जो इंटर सोसाइटल जो संबंध होने चाहिए वो अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान से भी बदतर हैं। तो ये तो एक ख़तरे की घंटी है भारत के लिए, क्योंकि किसी से दुश्मनी करके ख़ुद अंदर अपने हम इंटरनल एनिमीज़ देख के किसी का पोटेंशियल या किसी भी ग्लोरी की तरफ तो हिंदुस्तान तो क्या, मतलब कोई भी समाज और विश्व नहीं रह सकता।
अस्थिरता से तो कोई समाज आगे जाता नहीं।
हाँ, और जान के अस्थिरता क्रिएट करना कि हम बड़ा एक अपनी एक कल्पना का एक भारत हम इन्वेंट करेंगे, इसमें तो इतिहास गवाह है कि इस तरह की ताकतों का अंत में क्या होता है। लेकिन इनका जो हो, लेकिन बीच में वो जो तमाम चीज़ें और ध्वस्त हो जाती हैं Babri Masjid टाइप, तो उसमें भी तो बहुत ही एक रबल बचता है।
अंततः मतलब देश की जनता का ही नुकसान है।
अंततः मतलब उसमें बड़ा एक, हाँ, जे देश की जनता का नुकसान होता है और एक पूरी कल्पना का, कि कल्पना का, इस बुनियादी कल्पना का कि लोग एक साथ रह सकते हैं, कि वो एक रोमांस ही नहीं, वो एक सच है। एक अगर आप एक वास्तविक रूप से आप कुछ करना चाहते हैं, आप रॉकेट भेजना चाहते हैं, या आप सिर्फ अपने बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं, या आप एक फूल पे एक कविता लिखना चाहते हैं, उस सब के लिए वो तो एक बुनियाद है। लेकिन उसको एक रोमांटिक बना देना और एक युद्ध की हर वक्त तैयारी रखना और दुश्मनों को ढूंढना, ये भारत के लिए तो एक बहुत ख़तरे की घंटी है। और उम्मीद है कि this is the worst it gets.
हम्म। सीमा, आज हमारा वक्त हो रहा है और आपसे बात करके हमने बहुत कुछ जाना और आगे क्या होना चाहिए इस पर भी हमने आपसे जानकारी ली। हमसे बातचीत करने का बहुत बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया आपने बुलाया।
और आप दर्शक दोस्तों का भी शुक्रिया बातचीत देखने के लिए। अगर आपको हमारी बातचीत पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारी वेबसाइट Caravan Magazine डॉट इन पर जाकर मैगज़ीन सब्सक्राइब कीजिए और हमें कंट्रीब्यूट कीजिए, क्योंकि सच्चे मीडिया को चाहिए सच्चे दोस्त।